तो दूस्तों सिरीम बात कने वाले हिंदूस्तान Unilever Limited Company के बारे में और हम यहांपर करेंगे HCL का Weekly Analysis के बने एक्स्ट टूपानी के लिए कॉन्जे मैंडने लेवल से हैं जो हम हिंदूस्तान Unilever Limited Company के लिए ध्याद में रखने हैं उसके accordingly क्या possible levels and हमें यहाँ पर जो है वो price action देखने को मिलेगा अब देखो दोस्तों Hindustan Unilever के अंदर भी हमें throughout this week कई ना कई थोड़ी सी sidewaysness देखने को मिली है बट last जो week था वो यहाँ पर stock के लिए काफी जादा खराब था क्योंकि quarter 2 के results उसके बाद overall FMCG sector के अंदर selling तो इनी सारी चीजों की वज़े से actual जो recently 3000 रुपीज का high लगाया था वो again गिरते गिरते हमें almost 2500 तक आता हुआ देखने को मिल चुका है इस week का and last week का common low है 2500 तो next week का भी support यही रहेगा अगर 2500 के support को break करके अगर actual नीचे निकलता है तभी जाके हमें कोई again selling आती भी देखने को मिलेगी resistance क्या रहेगा next week का तो 2600 पॉंट की range है अगर 2600 के उपर निकल गया तो वपीज से क्योंकि यहाँ पर जो sellers आए है वो trap होंगे और उसके बाद आरम से हमें actual के अंदर भी यह कचिकासी short covering अपसेट पे देखने को मिलेगी